जय हिंद दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सुबह के करीब सात बज रहे हैं और अभी जो पिछले कुछ समय में हम लोगों ने देखा है ना, मतलब स्ट्रिंग वाले वीडियो ने काफ़ी सारी चीज़ों को एक्सपोज कर दिया है। इन द सेंस आप ये सोचिए कि आप एक वीडियो बना रहे हो, अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन गलत लग रही है उसमें तो भाई लॉ है, आप सीधे किसी को मतलब आप केस कर सकते हो हमारी कंट्री में, इतनी तो है ही हमारे ऊपर कि भैया आप कुछ भी कांड कर सकते हो और बच के निकल सकते हो। लेकिन अगर आप किसी की सच्चाई के बारे में बात करो, जैसा कि हम बात करते हैं अर्नब गोस्वामी वाले केस के मामले की बात ले लीजिए, जब उन्होंने एंटोनियो माइनो कहा था तो कई लोगों को इसके ऊपर आपत्ति हो गई थी। और मुझे ये समझ में नहीं आता, अगर किसी के असली नाम के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है तो इसमें आपत्ति की क्या ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपको आपत्ति हो रही है इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वहाँ पे कुछ ना कुछ तो चीज़ ऐसी है जो आपको ऐसा लगा कि लोगों तक नहीं पहुँचनी चाहिए और वो पहुँच गई, तभी आपको आपत्ति होती है। इसके अलावा जब सचिन तेंदुलकर ने रियाना के ट्वीट के बाद देश की संप्रभुता को लेकर बात करी थी और कहा था कि हमारा देश एकजुट है और ये हमारा आंतरिक मामला है, इसको लेकर जब उन्होंने ट्वीट किया था तब टुकड़े टुकड़े गैंग की बातों के ऊपर तो कोई बोलता नहीं है, लेकिन अगर कोई देश को जोड़ के रखने की बात कर रहा है तो उसके ऊपर आप इंक्वायरी उठाने की बात कर रहे हो। आप ये बोल रहे हो कि हम ये चेक करेंगे कि भैया इन्होंने किस दबाव में आकर ये ट्वीट किया। मतलब अगर आज मैं यहाँ खड़े होकर अपने देश के लिए कुछ बोलना चाहता हूँ, कुछ बात करना चाहता हूँ, तो वो कैसे मेरे देश के खिलाफ हो सकती है और क्यों मेरे लिए इंक्वायरी बैठेगी। और सबसे बड़ी बात, इंक्वायरी भी कहाँ बैठाई जा रही है वो भी सोचने समझने वाली बात है। अब वापस आते हैं स्ट्रिंग के वीडियो पे। तो स्ट्रिंग के वीडियो में जो टूल किट की हम लोग लगातार बात कर रहे हैं, ग्रेटा थनबर्ग ने जो टूल किट शेयर करी थी जिसमें कई सारे लोगों के नाम थे कि किससे हम लोग क्या चीज़ शेयर करवा सकते हैं, क्या ट्वीट करवाए जा सकते हैं, किस डेट को टारगेट किया जा सकता है और किस किस तरह की बातें किस किस प्लेटफॉर्म पे ईमेल्स के थ्रू भी ईमेल के ड्राफ्ट तक बनाए गए थे। तो इस तरह की कुछ बातें थी जो कि लगातार शेयर की जा रही थी। अब अगर उस टूल किट में हम लोग थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि वो टूल किट झूठ है, मतलब वो कुछ थी ही नहीं, तो फिर आप मुझे ये बताइए कि ऐसा डॉक्यूमेंट बनाने का टाइम किसके पास है। वैसे तो कई सारे जो मेरे आसपास के रहने वाले लोग हैं जो किसानी करते हैं, खेती करते हैं, वो ये भी कह रहे हैं कि हमारे पास इतना टाइम नहीं कि हम दो तीन महीने के लिए जाके आंदोलन के लिए बैठ सकते हैं। लेकिन हम ये मानते हैं कि भाई वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ किसान बैठे हुए हैं, वहाँ पे यूपी की राजनीति से किसी को कुछ लेना देना नहीं। लेकिन बात घूम फिर के फिर वही आ जाती है कि भाई आखिर अगर वो टूल किट कुछ थी ही नहीं तो इतना समय किसके पास है कि उस टूल किट को बनाए बैठ के। और ग्रेटा थनबर्ग भाई भैया सेलिब्रिटी हैं, बिल्कुल एक्टिविस्ट हैं, एनवायरमेंटल फ्रेंडली आदमी हैं, औरत है, बच्ची हैं, तो ऐसे इंसान के पास ऐसी टूल किट, वो भी जिसमें इंडिया से रिलेटेड चीज़ें हों, कैसे पहुंच गई, सवाल ये उठता है। तो इन चीज़ों को आप कितना ही दबा ले, लोग बार बार ये सवाल पूछेंगे। और इस वीडियो का डिलीट होना, स्ट्रिंग के हटाया जाना, लोगों ने हालांकि उसको डाउनलोड कर लिया था, उस वीडियो में ऑलरेडी कहा गया था कि वीडियो आप डाउनलोड कर लीजिए, और उस वीडियो को डाउनलोड करके लोगों ने अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे शेयर करना भी शुरू कर दिया है, क्योंकि हमारे देश में देखिए, एक बहुत देश में क्या मैं तो कहूँगा एक इंसानी फितरत होती है कि आप अगर किसी व्यक्ति को कुछ चीज़ करने से मना करते हो, मतलब कि अगर आप बच्चे को कहो कि भैया टॉफ़ी मत खाओ और आप बोलते हो कि यार हाँ, आप बोलते हो कि भैया टॉफ़ी मत खा, तो वो बच्चा टॉफ़ी ज़रूर खाएगा। तो ऐसे में अगर आप किसी को ये बोलते हो कि नहीं यार तुम फला काम मत करो, तो लोग वही काम ज़रूर करेंगे। तो ऐसे में जब यूट्यूब ने कह दिया कि भाई इस वीडियो को आप शेयर नहीं करेंगे, तो लोग अब वही काम कर रहे हैं और हर एक जगह पे कर रहे हैं। वो वीडियो शायद उतने लोगों ने नहीं देखा होता जितना अब लोग जिज्ञासावश जाके देखने को मजबूर हो गए। ये बात एक निकल के सीधे तौर पर अब सामने आ रही है। तो एक ये चीज़ तो प्रोपेगेंडा वाली फेल हो गई। दूसरी, लोगों के जहन में भी ये चीज़ समझ में आ चुकी है कि चाहे Twitter हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे फेसबुक हो, ये सब ही कुछ इस तरीके से काम कर रहे हैं जहाँ पे नेशनलिस्ट की जो बात हम लोग लगातार करते हैं वो बात कहीं ना कहीं अब दबाने की कोशिश की जाने लगी है। इसी को लेकर कल सरकार ने Twitter को लेकर चेतावनी भी जारी करी कि अगर आप यहाँ पे आके काम करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल काम करें, लेकिन अगर आपके जहन में ये बात आ रही है कि हम इस देश की डेमोक्रेसी को रन कर सकते हैं, तो वो बहुत हद तक आप बेवकूफ़ाना हरकत कर रहे हैं और इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। और लाजमी सी बात है, बचना भी चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पे काम करने के लिए आए हैं। किसी की मतलब अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात ये लोग इतनी ज़्यादा करते हैं, लेकिन जब अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात करने वाले इनके ही लोग इनके ही ऊपर सवाल उठाते हैं। फेसबुक के फेसबुक के ऊपर फेसबुक के कितने ही एम्प्लॉयज़ ने आवाज़ उठाई, गूगल के साथ ऐसा हो चुका है, Twitter के साथ ऐसा हो चुका है, इनसे लोग अलग हो के काम कर रहे हैं, तो फिर आखिर ये नौबत क्यों आ रही है कि आपको अपने ही एम्प्लॉयज़ की आवाज़ दबाने की कोशिश कर रहे हो? तो ये सारी चीज़ें हैं, थोड़ी बहुत नहीं है, कई सारी हैं जो लोगों के जहन में समय चल रही हैं, लेकिन इस स्ट्रिंग वाले वीडियो ने वाकई में कई सारी चीज़ें खोल के रख दी हैं। ऐसे में जो इंडियन प्लेटफॉर्म्स की हम लोग बात करते हैं कि हमको एक इंडियन प्लेटफॉर्म चाहिए जिसके ऊपर हम ये सारी चीज़ें कर सकें जो कि पूरी तरीके से भारतीय हो, ऐसे में इन प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत बढ़ जाती है। हालांकि कई सारे बुद्धिजीवी, आंदोलनजीवी लोग ये कहेंगे कि भाई ये तो एक प्रोपेगेंडा के तहत चलाई हुई चीज़ है, तो अगर ऐसे लोगों को वो टूल किट में कुछ भी गलत नहीं दिखता है तो मुझे नहीं लगता कि उनको प्रोपेगेंडा को लेकर किसी भी तरह की बात करने का कोई अधिकार है। और उनको ना ही, मैं ये कहूँगा, उनको बिल्कुल भी राइट नहीं है कि वो इस तरीके से किसी भी प्रोपेगेंडा को लेकर बात करें, क्योंकि कई सारी चीज़ें हैं जो लोग अब समझने लगे हैं, सोचने लगे हैं और अपनी बातें उजागर होकर रखने लगे हैं। पहले लोगों को सोशल मीडिया की पावर के बारे में इतना कुछ ज़्यादा अंदाज़ा नहीं था, इतना कुछ ज़्यादा पता नहीं रहता था, लेकिन अब लोगों को ये पता है कि हाँ, हम सोशल मीडिया के थ्रू अपनी बात रख सकते हैं, जो बात हमें सही लग रही है, गलत लग रही है, वो चीज़ हम कह सकते हैं। और ये स्ट्रिंग को लेकर जो बातें सामने आ रही हैं उन्हीं में से एक सबसे बड़ा नमूना है। प्लस यूपी की जो राजनीति है, यूपी की राजनीति को अफेक्ट करने की कोशिश जो की जा रही है, देखिए आप ये समझिए इस चीज़ को कि जिस तरीके से कांग्रेस ने अब प्रियंका गांधी को आगे कर दिया है कि भाई आप यूपी संभालिए, प्रियंका गांधी की छवि हमने पहले भी देखा था कि इंदिरा गांधी जैसी नाक है उनकी, ये बताकर उनकी छवि बनाने की कोशिश की जा रही थी।
देखिए, मेरा जहाँ तक मानना है कि आंदोलनों से ज़्यादा कुछ तो हासिल होता नहीं है, लेकिन हाँ कोई ना कोई राजनेता ज़रूर सामने आ जाता है और उस क्षेत्र की जहाँ पे राजनीति चल रही हो, जहाँ पे आंदोलन चल रहा होता है, वहाँ की राजनीति को ज़रूर कुछ ना कुछ इफेक्ट ज़रूर होता है। तो आप खुद सोचिए कि इस बार 26 जनवरी के बाद से पूरा का पूरा आंदोलन घूम के किस तरीके से ghazipur border के पास आ गया है, जो कि यूपी में लगती है, मतलब पश्चिम यूपी में आती है, और यूपी में अभी चुनाव होने वाले हैं। और जिस तरीके से प्रियंका गांधी ने अब वहाँ पे जाके सभा करनी शुरू कर दी है महापंचायत के नाम पे, और जिस तरीके से वहाँ पे ये कह रही हैं कि भाई हम किसानों के साथ हैं और हम आएंगे तो ये किसान के जो काले कानून हैं वो हटा दिए जाएंगे। जैसा कि मोदी जी ने कहा कि ये लोग सिर्फ रंग के बारे में बात कर रहे हैं, कंटेंट और इंटेंट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ यही कहते हैं कि ये जो है बड़े लोगों को फ़ायदा पहुंचाएगा, छोटे लोगों के घर, घर के धंधे बंद हो जाएंगे। एफडीआई आया, एफडीआई को लेकर यही बहुत हल्ला हुआ था। उस समय जो विपक्ष में पार्टी बैठी थी उसने हल्ला किया था कि भाई एफडीआई आएगा, वॉलमार्ट आएगा, ये सब आएंगे तो जो हमारे छोटे कारोबारी हैं, जो रे, जो रेडी लगाते हैं, ठेला लगाते हैं, उनके धंधे बंद हो जाएंगे। आप मुझे बता दीजिए कितने लोगों के धंधे बंद हो गए। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे घर के पास में भी ऐसे कई सुपर स्टोर, सुपर मार्केट हैं जहाँ पे सब्जियां ताज़ी मिलने का दावा किया जाता है, लेकिन फिर भी मैं प्रेफर करता हूँ कि जो मेरे घर के सामने सब्जी वाले भैया आते हैं मैं उनसे ही सब्जी खरीदूँ, क्योंकि मुझे उन पर ट्रस्ट ज़्यादा है। It's all about your trust. अगर पब्लिक को ट्रस्ट है उनके ऊपर तो वो उनसे ही लेगी, जिनको ट्रस्ट नहीं है उनको तो पहले भी नहीं रहा होगा ना। तो ये बात आखिर कहाँ से आ जाती है? लेकिन बस बात वही है कि कंटेंट के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, इंटेंट के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, बस यही कह रहे हैं काला कानून है, किसानों को बर्बाद कर देगा, ये कर देगा, वो कर देगा। अरे भैया, किसानों को अगर नहीं बेचना है तो ना बेचे ना, सीधी सिंपल सी बात है, किसी को भी बेच सकते हो आप। और सीधे तौर पर जब ये भी क्लियर कह दिया गया कि एमएसपी रहेगा तो फिर क्या बच रहा है? आंसुओं का सैलाब आ गया, आंसुओं का सैलाब आ गया। अरे भैया, पूरी राजनीति का, पूरा एक इस आंदोलन का पूरा राजनीतिकरण किया जा रहा है। टिकैत साहब की वैसे भी संपत्ति को लेकर कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो निकल के सामने आ रही हैं। और इन आंदोलनों से मैं बार बार आप लोगों को याद दिलाता हूं कि जन लोकपाल को लेकर जो अन्ना हजारे जी ने जो आंदोलन किया था, उस आंदोलन के बाद भी सिर्फ एक राजनेता निकला था बाहर, और कोई तो मुझको ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कुछ ज़्यादा हमने देखने को, मतलब देखने को हमें मिला था। क्योंकि वहाँ पर आप देखिए, अरविंद केजरीवाल ने जिस तरीके से वहाँ पर राजनीतिकरण किया है सारी चीज़ों का, आंदोलन का, फ़ायदा किसको हुआ है किसको नहीं हुआ है ये आप भी जानते हैं बहुत अच्छे से और मैं भी जानता हूँ। ऐसे में ये स्ट्रिंग वाले वीडियो के साथ जो चीज़ हुई है उसने सभी लोगों को एक कर दिया है और ये पूरी चीज़ खुल के सामने ला दी है कि भाई कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर चल रही है। अगर आप भी एक यूट्यूबर हैं तो मैं आपसे भी उम्मीद करूंगा कि आप भी इस बात को आगे बढ़ाएं, शेयर करें। अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, जिससे कि ये बातें लोगों के पास ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच सकें। और जो लोग अभी भी ये सोच के बैठे हुए हैं कि चीज़ें जैसी हैं वैसी हैं, सही चल रही हैं और कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, उनको ये चीज़ें समझ में आ सकें। उम्मीद करता हूँ जो बात मैं आप लोगों को समझाना चाहता था समझ गए होंगे। और ये जगह बहुत अच्छी है, आज सुबह से मैं यहीं पे हूँ। तो <laughs> जय हिंद, जय भारत।